तो नमस्कार मेरे भाइयों। आ, देखो यार, तुम और मैं जानते हैं अंदर की बात कि तुम में से अभी किसी ने भी आईडी उस सीरियस लेवल पे पढ़ना चालू नहीं किया होगा। एंड तुम्हारे दिमाग में दो माइंडसेट होंगे, एक तो आईडी पढ़ना शुरू कर देते, दूसरा आईडी अभी पढ़ने की जरूरत नहीं है because and moment पे आईडी बहुत अच्छे से याद रहता है। दोनों ही लोग सही है, मतलब अगर तुम्हारा दोनों तरफ माइंडसेट है, या एक का माइंडसेट है कि एंड में पढ़ेंगे बिल्कुल आखिरी दिन, और एक का माइंडसेट है अभी से पढ़ते हैं, एक्चुअल में दोनों ही सही हो। तो मैं यहां पे बताने क्या आया हूं ये कि आखिर इनका बेस्ट मिक्स कैसे बना सकते हो। आईडी में ज्यादा पढ़ना अच्छा नहीं है, आईडी में कम पढ़ना बुरी बात है। तो आईडी में प्रिसाइज कंटेंट पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। ना उसके लिए मैंने क्या किया है, पहली चीज तो एक टेलीग्राम चैनल बना दिया, अगेन जो इस पेपर के बाद डाइल्यूट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। उस पर क्लिक करके तुम उस टेलीग्राम चैनल के अंदर एंट्री ले सकते हो। सेकंड थिंग, जितने भी नोट्स हैं आईडी के मैंने बैक टू बैक डिस्क्रिप्शन में लिंक कर दिए हैं, उसी कमेंट बॉक्स में भी उसी टेलीग्राम चैनल के लिंक के नीचे पिन कर दिए हैं, जिनसे तुम्हें आईडी पूरा पढ़ना है। Now think about it, क्या तुम आईडी एंड मोमेंट पे वो पॉइंटर्स याद रख सकते हो या एंड मोमेंट पे पढ़कर याद रख सकते हो या नहीं, तो तुम आईडी बिल्कुल लास्ट में उठाना, वरना मेरी मानो तो आईडी को कंटिन्यूस लेवल पे पढ़ना जरूरी है। अगर अपन कल से नापना चालू करें, आज 24 है, 25, 26, 27, तुम्हारे पास तीन दिन है, यानी 72 आवर्स हैं, और तुम्हारे पास चार चैप्टर्स आईडी के करने को हैं। कहने को टाइम बहुत ज्यादा है और आईडी का कंटेंट मुश्किल से चार घंटे का भी नहीं है, अगर तुम इंडिविजुअल एक घंटा पर चैप्टर भी देते हो तो। तो पढ़ना कैसे है, तुम्हें यह समझना पड़ेगा कि Indo China Pakistan, India China Pakistan जो है वो एक की चैप्टर है, लेकिन दिक्कत क्या है, इसके अंदर कुछ पढ़ना नहीं है। इसके अंदर सिर्फ अगर तुम मेरा एमएमबी सीरीज का वीडियो भी देख लोगे, एंड मैंने एक टाई अप भी किया है रिसेंटली जिसमें मैं एक पॉडकास्ट लेके आने वाला हूं सेम इसी वाले चैप्टर पे, इंडो चाइना पाकिस्तान पे। आ, मेरा प्लान है वो पॉडकास्ट मैं लॉन्च कर दूंगा ट्वेंटी सेवेंथ को, ताकि तुम्हारा एक अच्छा खासा रिवीजन हो जाए। तो ये तुम्हारे पास एक ऑप्शन रहेगा जिससे तुम बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो। तो मैंने एमएमबी सीरीज के अंदर इंडो चाइना पाकिस्तान में बहुत क्लियरली समझा के रखा है what you have to study and what you don't have to study. मतलब आ, तुम्हारी अंग्रेजी ज्यादा मैटर करेगी इंस्टेड और economics के टेक्निकल टर्म्स इंस्टेड कि तुम जाके चैप्टर पढ़ो। तो एमएमबी सीरीज से देख लेना, आखिरी दिन पॉडकास्ट से पढ़ लेना, 28 को पेपर शुद्ध तरीके से चला जाएगा। फिर आते हैं नेक्स्ट पे, एम्प्लॉयमेंट एंड इंफ्रा को तुम्हें एक दिन में कंप्लीट करना है। लाइक उसके साथ तुम मैक्रो economics भी ले सकते हो, सुबह ये निपटा लो, शाम को अपना मैक्रो economics पढ़ते रहो। लेकिन जैसे ही इंडो चाइना पाकिस्तान तुम्हारा एक बार हो, मैं तो ये बोलूंगा कि कल सुबह मैं तुम्हें इंडो चाइना पाकिस्तान दे दूंगा। तो कल सुबह जब तुम्हारे पास इंडो चाइना पाकिस्तान होगा तो तुम शाम को अपना मैक्रो करना, नेक्स्ट डे तुम्हारा एम्प्लॉयमेंट एंड इंफ्रा हो जाना चाहिए एक दिन के अंदर अंदर। नाउ इसके अंदर भी वही नोट्स हेल्प करेंगे जो आज मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रखे हैं। फिर आ जाते हैं Sustainable Development, एक घंटे का चैप्टर है, इसको एसोसिएट कर देना, लिंक कर देना नेशनल इनकम के बेसिक्स के साथ मिला के पढ़ लेना। वो तुम्हारा ट्वेंटी सेवन्थ की सुबह भी करते हो तो मोर देन एनफ है नेशनल इनकम के बेसिक्स और Sustainable Development, ताकि एग्जाम के दिन याद रह जाए, कोई बहुत ज्यादा लोड नहीं है। बट इससे पता क्या चला, जब तुम्हारे शुरुआत में ये चैप्टर 26 को, ये चैप्टर 25 को, यानी कल ये जब निपट चुके होंगे तो तुम क्या कर रहे होगे, ट्वेंटी सेवेंथ को Sustainable Development के साथ उसको भी रिवाइज कर चुके होगे। तो मैंने कहा था ना दोनों लोगों के लिए मैं बोलना चाहता हूं। तो क्या हुआ, जो पहले से पढ़ते हुए आ रहे थे उन्होंने एक बार रिवीजन भी कर लिया इंडो चाइना पाकिस्तान का, एम्प्लॉयमेंट एंड इंफ्रा का, Sustainable Development एक बार पढ़ लिया, पूरा अच्छा खासा रिवीजन हो गया। मैक्रो तुम उसके साथ पढ़ते हुए ही आ रहे थे, तुम्हारे आईडी का टेंशन ही हट गया। अब तुम सोचोगे कि मैंने मैक्रो economics क्यों नहीं बताया, मैंने आईडी क्यों बताया? बिकॉज 90% बच्चा मैक्रो economics में मार्क्स लूज नहीं करेगा जो एमएमबी सीरीज देख के जा रहा है, उसके पास पूरा कंटेंट है। मार्क्स कहां लूज होंगे? आईडी में, जहां पे थोड़ी बहुत टेक्निकलिटी लिखना पड़ती है। सो स्ट्रेस बार बार कर रहा हूं, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, लिमिटेड और सही पढ़ने की जरूरत है। और वो मैंने तुम्हें एमएमबी सीरीज में दे रखा है, नोट्स डिस्क्रिप्शन में भी डाल रखे हैं, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर रखे हैं, जाके डाउनलोड कर लेना। और कोई सजेशन या फीडबैक है, आगे क्या तुम्हारी टेंशन है, मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा। तो तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।